दोस्तों, big bull of Dalal Street कहे जाने वाले इन्वेस्टर rakesh jhunjhunwala की मृत्यु आज सुबह में सिक्सटी टू इयर्स के एज में हो गई। कहा जाता है कि इनके हाथ में जादू था, इनके हाथ में मिडास टच था। ये जिस चीज़ को भी छू देते थे वो सोना बन जाता था। इनको इंडियन वॉरेन बफेट भी कहा जाता है। rakesh jhunjhunwala का नाम उन लोगों ने ज़रूर सुना होगा जो कहीं ना कहीं फाइनेंशियल मार्केट्स में, स्टॉक मार्केट्स में इंटरेस्ट रखते हैं। इनको आज सुबह में ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल मुंबई में 6:45 एम पे लाया गया, जहां पे उनको आ, इनको डेड डिक्लेयर कर दिया गया। अगर उनकी तबीयत की बात करें तो मल्टीपल हेल्थ इश्यूज़ थे उनके साथ, किडनी की भी दिक्कत थी। तो फिर हॉस्पिटल से कुछ ही दिन पहले इनको डिस्चार्ज किया गया था और अगेन इनको हॉस्पिटलाइज करना पड़ा, जहां पे उनको डेड डिक्लेयर कर दिया गया। अगर rakesh jhunjhunwala की बात करें तो ये ट्रेडर भी थे, साथ ही साथ चार्टर्ड अकाउंटेंट भी थे और इनको लास्ट टाइम पब्लिकली देखा गया था जब इन्होंने आकाश एयरलाइन, इनका जो खुद का एयरलाइन है, इसको अभी लॉन्च किया था हाल ही में। की बिजनेसेस की बात करें तो rakesh jhunjhunwala चेयरमैन थे हंगामा मीडिया एंड एपटेक के। उसके अलावा ये डायरेक्टर हैं वायसरॉय होटल्स के, कॉन्कर्ड बायोटेक, प्रोवोग इंडिया और जियोजिट फाइनेंशियल सर्विसेज जैसे कंपनीज़ के ये डायरेक्टर और चेयरमैन भी थे। काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं इनके बारे में जानने के लिए। जैसे इन्होंने स्टॉक मार्केट की शुरुआत कब की थी, कब इन्होंने पैसा यहाँ पे इन्वेस्ट करना शुरू किया था, तो ये जब कॉलेज में थे तभी इन्होंने वहाँ पे ये करना शुरू किया था। कॉलेज में थे तो पहले इन्होंने सीए के लिए, जो Institute of Chartered Accountants of India की तरफ से कराया जाता है, उसके लिए चार्टर्ड अकाउंटेंट के लिए उन्होंने एनरोल किया था। लेकिन ग्रेजुएशन के बाद उन्होंने डिसाइड किया कि ये ये सब छोड़ करके क्या करेंगे, दलाल स्ट्रीट में यानी कि स्टॉक मार्केट में काम करना शुरू करेंगे। शुरू में इन्होंने पाँच हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए थे एज अ कैपिटल, जो कि बढ़ कर के ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए सितंबर 2018 में हो गया। अब ये पाँच हज़ार बढ़ कर के नहीं हो गया, मतलब पाँच हज़ार से इन्होंने शुरुआत करी थी। इनके पिताजी से इन्होंने डिस्कस किया। इनके पिताजी को ये हमेशा सुनते रहते थे स्टॉक मार्केट के बारे में बात करते हुए, तभी से इनका इंटरेस्ट इसमें आ गया। फिर इन्होंने पिताजी से पूछा कि मुझे भी करना है, तो उन्होंने बोल दिया कि हाँ ठीक है, तुम कर सकते हो इन्वेस्ट, लेकिन मैं तुमको पैसे नहीं दूंगा। तो उन्होंने इन्वेस्ट करने का परमिशन तो दे दिया, लेकिन पैसे देने से मना कर दिया। तो इनके पास कुछ और ऑप्शन तो था नहीं सिवाय दोस्तों से पैसे लेने की, बट झुनझुनवाला रिस्क टेकर थे। तो उन्होंने क्या किया, अपने भाई के क्लाइंट्स से इन्होंने पैसे उठाए और उनको आश्वासन दिया उनके क्लाइंट्स को कि आप जितना पैसा मुझे दोगे इससे डबल पैसा करके मैं, इससे ज़्यादा पैसा करके मैं आपको दूंगा। फिर इनका जो सिग्निफिकेंट प्रॉफिट देखने को मिला, ये मिला दो हज़ार उन्नीस सौ छियासी में। उन्नीस सौ छियासी में क्या किया इन्होंने, टाटा टी के 5000 शेयर्स परचेज़ किए, जो कि फोर्टी थ्री रुपीज़ पर शेयर इन्होंने तब ख़रीदा था और जो कि आगे चल कर के एक सौ तैंतालीस रुपये का हो गया। और इन्होंने मात्र तीन सालों के अंदर बीस से पच्चीस लाख रुपए कमा लिए। अब यहाँ से इनकी जर्नी शुरू हो गई। यहाँ के बाद उन्होंने टाइटन में काफ़ी इन्वेस्ट किया, उसके अलावा क्रिसिल में इन्वेस्ट किया, सेशा गोवा, प्राज इंडस्ट्रीज़, औरबिंदो फार्मा और एनसीसी जैसे कई सालों कई सारे कंपनीज़ में इन्होंने इन्वेस्ट किया कई सालों तक तक। हालांकि इनके लाइफ में भी काफ़ी उतार चढ़ाव आए करियर में। दो हज़ार दो हज़ार आठ में रिसेशन के कारण इन, इनका जो स्टॉक का प्राइसेस है वो थर्टी परसेंट तक फॉल हो गया, लेकिन इन्होंने सक्सेसफुली इसको रिकवर कर लिया और इस तरीके से इनकी जर्नी रही। और अभी इनकी आज ही सुबह इनकी मृत्यु हो गई। मृत्यु फाइनेंशियल जगत के लिए, स्टॉक जगत के लिए काफ़ी काफ़ी नींद दुखद की दुखद बात है, साथ ही साथ देश के लिए भी एक दुख का क्षण है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर ठीक लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you very much.